हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं आपके अपने YouTube channel Star Academy Dadri पर। दोस्तों आज की बहुत बड़ी खबर ये है, SSC GD में एक बार फिर से भर्ती आ चुकी है। अब की बार हमारा लगना तय है। जो साथी मेरे SSC GD की तैयारी कर रहे हैं वो अब रेडी हो जाओ। BSF, CRPF, ITBP, CISF, SSB, जिसका भी सपना है अब की बार ये होगा पूरा। दोस्त वीडियो को पूरा देखना। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि कब तक वैकेंसी आएंगी, कब आपका एग्जाम होगा और तैयारी अभी से करना शुरू कर दो। अपने बोरी बिस्तर बांध लो और अब की बार नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि अब की बार सिलेक्शन ले लेंगे। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात SSC GD की EXAM DATE आउट हो चुकी है, NOTIFICATION APPLICATION FORM आना बाकी है। ये रेड कलर का जो तीर देख रहे हो ये दर्शाता है आपकी मेहनत को। 25 मार्च 2021 से लेकर कब तक देखो, 10 मई 2021 तक फॉर्म भरे जाएंगे, पूरे नेशनल लेवल पर भरे जाएंगे। तो सोच लो कंपटीशन कितना हैवी है, आपको कब से तैयारी करनी है इतनी तो आप सभी को भी मालूम होगा, आप सभी भी एग्जाम की तैयारी करते हो। नए विद्यार्थी जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लो और शेयर कर दो, ठीक है। आगे की बात देखो, इसमें क्या-क्या पोस्ट होने वाली हैं। सबका जुनून था कि सर मैं बीएसएफ में लगना चाहता हूँ, मैं सीआईएसएफ में लगना चाहता हूँ, मैं आईटीबीपी पे, मैं सीआरपीएफ पे, इस तरीके से ये सब आपके जुनून हैं बेहतरीन वाले, जो एसएसबी, एनआईए, एसएसएफ, सभी चीज़ें आपको बताई जाएंगी किस तरीके से फॉर्म भरना है, कैसे क्या जुगाड़ करना है, ठीक है भाई। ये जनरल ड्यूटी है मेरे भाई, कौन सी ड्यूटी? जनरल ड्यूटी है ये। बात समझ में आ गई होगी आपके। हाँ, इसके जो है एक जो रिलीज हो जाएंगे 25 मार्च 2021 से, और इसका जो एग्जाम होगा वो होगा 2 से लेकर 25 अगस्त तक। मैं बताने वाला हूँ किस तरीके से क्या प्रोसेस होगा एग्जाम को कंडक्ट कराने का। बस आप सभी मेरे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए, सब चीज़ समझा दी जाएंगी। पोस्ट का नाम है कांस्टेबल, जिसमें मेल और फीमेल दोनों भर सकते हैं। एग्जाम जो है वो नेशनल लेवल का एग्जाम है, तो मेहनत ज़्यादा करनी है, इसलिए पार्टिकुलर इंडिकेट किया हुआ है इसने। अगली मैं बात करता हूँ, कंप्यूटर बेस एग्जाम होगा, कंप्यूटर के द्वारा एग्जाम को दिया जाएगा। इसमें पीईटी होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, पीएसटी होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, उसके बाद लास्ट में आपका क्या होगा, मेडिकल होगा, और सबसे लास्ट में आप ज्वाइनिंग पर चले जाओगे। सबसे मेन बात जो साथी ये बोलते हैं कि भाई बस मैं 10वीं पास हूँ, मैं सरकारी नौकरी नहीं ले सकता, मैं आज उनको बता दूं सबसे बड़ी खबर यही है कि इसकी जो क्राइटेरिया है जीडी का वो क्या है। आप सबसे पहले एक इंडियन होने चाहिए जो कि हो, आपकी उम्र जो है वो तेरह, अ, सॉरी, अट्ठाईस, अट्ठारह से लेकर तेईस साल तक आपकी उम्र होनी चाहिए भाई, ठीक है।
चलो आगे की बात करते हैं। इसकी क्वालिफिकेशन वही मैंने अभी बताया, बस मात्र टेंथ पास चाहिए। आपने टेंथ पास कर रखी है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। अगली बात देखिए, इसका क्या क्या NOTIFICATION है ये देख लो। 25 तारीख को ये NOTIFICATION आपको देखने को मिलेंगे, क-, 25 तारीख को मिल जाएंगे। 10 मई में इसकी एंडिंग डेट हो जाएगी, 10 मई तक सभी भर लेना, CHSL वाला जुगाड़ मत करना। ये न्यूज़पेपर की कटिंग है जो मैं आपको टेलीग्राम पर भेज दूंगा। यदि आपको अच्छी लगी हो इन्फॉर्मेशन तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन का घंटा जरूर दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दें। आप हमसे जुड़ना चाहते हो टेलीग्राम के माध्यम से तो टेलीग्राम के माध्यम से जुड़ सकते हो, व्हाट्सएप के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से और फेसबुक माध्यम से। सभी पर हमारा पेज है Star Academy Dadri. क्या है? Star Academy Dadri. Thank you so much.